हेलो बच्चो आज हम करेंगे चार अक्षर वाले सब्द आज हम क्या सिखेंगे चार अक्षर वाले सब्द ओके तो आप लोग मेरे साथ इसकी रीडिंग देखेंगे और इसकी राइटिंग देखेंगे कि किस तरीके से इसको राइट और रीड किया जाता है ठीक है तो कि मेरे शाथ पढ़ीए इसको अजगर थीक है तो हम पढ़ रहा है चार अक्षर वाले सब्द देखिए इस में क्या चार ні जार haber ने हुए न उन तो त्री फॉर चार अक्षर वाले हुए न सब्द यह तो जह जिसमें चार अक्षर आते हैं, पूरे उसे कहते हैं, चार अक्षर वाले सब्द, ठीक है, इसे हम बिना मात्रा वाले सब्द भी कह सकते हैं, ठीक है, आगे करते हैं, ट, म, ट, म, तो देखें, टोटल चार अक्षर हो गए इसमें, और ये सब्द बना है क्या, ट, म, ट, म, ठीक है, अ, द र क तो बताइए क्या हो जाएगा यह पढ़के बताइए आप रेड करिए तो चलिए करते हैं क्या अधरक बन गया ठीक है नेक्स्ट है कर तो बताइए क्या सब्द बना कर्तब बना क्या बना कर्तब सरबत क्या हो जाएगा सरबत हो जाएगा सरबत ठीक है कॉपी और पैन लेके बैठा करिए जब भी रेड किया करिए तो आप लोग कॉपी और पैन लेके बैठे हैं नहीं बैठे हैं तो लेके बैठ जाएए ठीक है और मेरे साथ साथ इन सभी वर्डों को राइट करिए हम पढ़ेंगे चम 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 ठीक है इस तरीके से ब र त न क्या हो जाएगा चलिए एक साथ मैच करके पढ़िए बरतन क्या हो जाएगा बरतन ठीक है समझ में आ जड़ Seven चड़ क्या बं गया सब्द जऻट-पट ठीक है जड़ें आप मेरे साथ चीक है बोलते अजिएगा यह नहीं कि चुप होकर के बैठे रहे ठीक है बोलते रहे पढ़ना है ना तो पढ़े दो पानगह कि क्या सब्द बन गया पनगहट बन गया क्या बन गया फंगहट बन गया ठीक है चलिए म र अ हो मिर हो जाएगा क्या हो जाएगा बोलिए क्या बना है मारहम मरहम क्या बना मरहम ये कर रसड़ क्या बन गया कसरत बन गया कसरत चकैप चली ए करते रहे बोलते रहेगा मेरे साथ हमने लिखा क्या हर हर रीड करिए क्या हुआ हर हर हुआ हर हर ठीक है अगला मर घट क्या बन गया सब्द मरघट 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 ठीक है उपवन क्या बन गया सब्द उपवन ठीक है आपको ऐसे ही चार वर लेने हैं जिनको राइड करने के बाद एक मेनिंग फुल सब्द बने ठीक है जिसका कोई एक अर्थ निकलता हुआ यह नहीं कि आप चाहे जो सब्द अक्षर लेकर के इधर उधर राइड कर दें तो वो आ सब्द बने ठीक है तो हैसे ही आपको अक्षर लेने हैं जिनका कोई जो है सब्दोको एक साथ राइड करने के बाद कोई एक मेनिंग्फूल सब्द बने ठीक है कि प्शलिए करते हैं क्या परवल क्या हो जाएगा कि मैं त्या हो घृट थीक है आगे द और क्या सब्द बना दसरत बना है क्या सब्द बना है दसरत बना है अगला करेंगे जम घट रीड करके बताएं क्या हुआ है क्या सब्द बना है इस अगला अ च लिए कर न क्या हो जाएगा अचकन अचकन ऐसे च म कर ले क्या हो जाएगा तमकल क्या हो गया क्या हो गया तमकल ठीक है आगे अ-क-ब-र क्या हो जाएगा अकबर चारवर्डों वाले सब्द में क्या हो जाएगा ये अकबर ठीक है समझ में आ रहा है न तो कॉपी और पेनले के बैठे साथ साथ मेरे लिखते रहे हैं चलिए आगे करते हैं आगे हम क्या लिखेंगे अब गड़वर्वर्फर जय की न बताएगा क्या हो जाएगा इसकी रिडिंग गरदन गारदन चलिए नेक्स करते हैं क्या एक अक्षर क्या क्वह अगला ये ल फिर से हमने लिए पिर से १रर ये ल बताईए सब मिले के क्या हो गया गल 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 क्या हो गया गल गल हो गया ठीक है आगे चट पट क्या बन जाएगा क्या बन जाएगा बताईए चट पट क्या बन जाएगा चट पट ठीक है आगे चलिए करते हैं च म च म क्या हो गया क्या हो गया बोलिए मेरे साथ आप लोगल कर भगवन तो एक साथ इनकी रीडिंग क्या हो जाएगे बताएए भगवन भगवन क्या हो गया भगवन आगे भर्म त क्या हो जाएगा तो भर्मत भर्मत आगे म खमल क्या बना मकमल आगे म ज हब क्या हो जाएगा मजभ क्या हो जाएगा मजहब क्या बना मजहब मतलब क्या हो गया मतलब यह सब्द क्या बन गया मन भर क्या हो गया मन भर आगे करते हैं मर कर तो पता यह क्या बन जाएगा मरकर क्या बन गया मरकर मर हम क्या सब्द बन गया मरहम हम सीख रहे हैं चार अक्षर वाले सब्द कितने अक्षर वाले चार अक्षर वाले सब्द तो ऐसे देखिए एक हमने लिए अ क दो अक्षर हुआ फिर हमने लिए र फिर हमने लिए क्या म चार अक्षर हुआ न तो क्या सब्द बना अकरम अकरम अ च र ज तो क्या सब्द बन गया अचरज क्या बन गया अचरज ठीक है आगे फिर से लिखेंगे हम क्या लिखेंगे अ न फर र क्या हो जाएगा बूलिए क्या हो जाएगा अपढ़ क्या हो जाएगा अगला करते हैं मिला के बोलिये क्या हो गया आफसर अफसर ठीक है नेक्स्ट अ अ अ फिर से र हर क्या हो गया अरहर क्या हो गया अरहर क्या सब्द बन गया डटकर ठीक है तो देखे हमने यह राइट किया चार अक्छर वाले सब्द कितने अक्छर वाले सब्द चार अक्छर वाले सब्द चलिए आपको हम दिखा देते हैं यह देखे हम सबने इतने धेर सारे चार अक्छर वाले सब्द को राइट किया है कितने अक्छर वाले सब्द चार अक्छर वाले सब्द तो आप लोग इनकी रीडिंग अगेन वन टाइम करेंगे और अपनी काउपी पर नोट करेंगे फिर से दोबारा इसको आप रीड करेंगे तो आपको सारी चीजे समझ में आ जाएंगी ठीक है देखिए एक बार हम रीड करा देते हैं आपको बोलिए अजगर अजगर टम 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 अधरक अधरक करतब करतब चलिए बेटा कुछ और सब्दों को पढ़ लेते हैं क्या है सरबत सरबत चम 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 ऐसे आप लोग मिला के बोलिएगा ठीक है पहले अप्छर को बोलिएगा फिर सेकेंड फिर फिर फोर्थ फिर एक साथ देखिए बरतन इस तरीके से ठीक है जटपट जटपट पनघट मारहम मरहम कासरत कसरत हर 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 मरघट मरघट उपवन उपवन परवल परवल दसरत दसरत ठीक है समझ में आ रहा है बोलते रहेगा मेरे साथ सब लोग ठीक है जमघट जमघट अचकन अचकन तमकल अकबर अकबर तो देखे इस तरीके से आपको इनकी रेडिंग को करना है आप दोबारा इसको हम बता दे रहें आपको कि कॉपी पर राइट कर लिजे आप लोग यहां से देखके और फिर इसकी रेडिंग आप लोग दोबारा करिए गाप ठीके? ओके?